साबर्मती के संत थे याने ताजी थे बंगाल के विद्रोह कर ली थी आजादी या बिन घटक बिन ढ़ाल के स्वतंतरता आंदोलनों में गुप्त कुछ मतवेद भी हैं इतिहास के इन कागजों में गुप्त लाखों भेद भी हैं गुप्त हैं कुछ कहानिया जो जान कर दबाई गई अहिंसा पर कायरता की पोशाक चड़ा कर बैठे थे अहिंसा का अर्ध अर्थ वो देश में गा कर बैठे थे नेता जी ने गौर कियां उन्हें बात यही बस घटकी थी के अहिंसा के इस अर्ध ग्यान पर आजादी मेरी अठकी थी सब गाल पे थपड़ खा कर दूजा आगे करने वाले थे नेता जी थपड़ खाते ना वो थपड़ जड़ने वाले थे हिंद आजाद कराने को जर्मन जपान को जोड़ दिया हिटलर से समझोता कर अंग्रेजों को जण जोड़ दिया और बागीचों में गुलाबों के जब नहरूजी रहते मनमौज थे नेता जी तब नेता जी नहीं वो आजाद हिंद फौज थे घबराते अंग्रेजों ने सोचा के अब क्या चूख हुई कोई चर्खा ना चला अब मस्तक पर बंदूख हुई फिर सडकों पर उतरे सैना नी सेना उने वित्रोह किया जल और थल सेना उनको नेता जी ने सम्मोह किया खून के बदले आजादी देने की उसने ठानी थी सेना का वित्रोह देख कॉंग्रेज भी पानी पानी थी फिर राजनी थी के दाओं पेच में नेता जी कहीं खो गए प्रधान मंत्री और राष्ट पिता फिर नहरू गांधी हो गए तो फिर साबर मती के संत थे या नेता जी थे बंगाल के विद्रोह कर ली थी आजादी या बिन खडग बिन धाल के अहिंसा पर कायरता की पोशाब चढ़ा कर बैठे थे अहिंसा का अर्ध अर्थ वो देश में काकर बैठे थे बिखरा हुआ था होसला दोनों गाल पर चांटा था शेकर ने फिर हिंसा को हत्यारों से ही काटा था फिर बिस्मिल जी के नेत्रत्व में लूटी रेल का कोरी में काला धन अंग्रेजों का फिर डाला बोरी बोरी में फिर भीशनवी स्पोर्ट की बनी योजना भगत सिंग भी राजी थे धमधम गूझ उठी धरती शेकर की आतिश बाजी से तब अंग्रेजों की लाठी से पंजाब केसरी घायल थे पर ये तीन दिवाने भी आजाद हिंद पे गायल थे प्रतिशोद की ठानी लाला जी को फिर उपहार दिया एक अंग्रेजी अपसर को फिर मौत क घाट उतार दिया सामराज की नीव हिली अब गोरे फिर से दंग हुए कि ये अहिंसक चर्खे पल भर में कैसे हुड़ दंग हुए अंचन का जिसने मार्ग चुना उनका भी हम सम्मान करी पर ये देश आजाद नहीं होता बिन खडग बिन धाल धरे कायरता को कुरसी वीरत् दियो को क्या थाक मिला सावरकर को बदनामी जिन्ना को पूरा पाक मिला कोई तो पूछे इतहासों की नीव कहा बुनियाद कहां कोई तो पूछे कोई तो पूछे एक दिन काला पानी का कोहराम कहां, कोई तो पूछे एतिहासों में सावरकर का नाम कहां, कोई तो पूछे उठापून स्वराज का उबाल कहां, कोई तो पूछे एतिहासों में लाल बाल और पाल कहां, कोई तो पूछे मकसद क्या था चाचा और सन्यासी का, कोई तो पूछे क्या कारण था भगत सिंग की फांसी का कोई तो पूछे भारत मा का आचल किसने काटा था कोई तो पूछे भारत को टुकडों में किसने बाटा था कोई तो पूछे भारत को धर्मों में किसने बाटा था झाल